ये LuckysFirstLove का पार्ट नंबर सेवन है, सो लेट्स स्टार्ट इट। फिर ह्यू हॉस्पिटल से सियाके को फोन कर कर बोलता है, तुम्हारे लकी चाम ने मेरे सर पर मारा, तुम्हें इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा। सियाके बोलता है सिंगविन ने? ह्यू बोलता है हाँ। दूसरी तरफ सिंगविन वहाँ से ऑफिस चली जाती है और देखती है सियाके भी ऑफिस में ही है। सियाके पूछता है तुम इतनी जल्दी कैसे आ गई? सिंगविन बोलती है मैं जॉगिंग कर रही थी और ऑफिस पास में था इसलिए मैं जल्दी आ गई। फिर वो अंदर जाने लगती है और धीरे धीरे बोलती है मेरे पास घर जाने का टाइम नहीं था इसलिए मुझे जल्दी आना पड़ा, मुझे ब्रेकफास्ट ऑर्डर कर देना चाहिए। और तभी वो देखती है कि उसका फ़ोन उसके पास नहीं है, इसलिए वो क्लब फ़ोन कर कर पूछती है, लेकिन उनको कोई फ़ोन नहीं मिलता। फिर वो किचन में जाकर खाना ढूंढती है, लेकिन वह उसे कुछ नहीं मिलता, इसलिए वो अपनी टेबल पर वापस आ जाती है और देखती है वह सियाके ने खाना रखा है। वो वो खाना खाती है और सोचती है शायद बॉस ने ये खुद के लिए मंगाया था, लेकिन उन्हें पसंद नहीं आया इसलिए मुझे दे दिया। और सियाके उसे चुपके से देखता है। फिर मीटिंग में सिंगविन सो जाती है, इसलिए मीटिंग के बाद सियाके उसे बुलाता है और बोलता है क्या तुम कल अच्छे से नहीं सोई, लगता है ऑफिस में रहना ही तुम्हारे लिए ज़्यादा अच्छा है। सिंगविन बोलती है मुझे मीटिंग में नहीं सोना चाहिए था। और सियाके बोलता है तुम सोफे पे सो सकती हो, तुम्हें ऐसे देखकर मुझे अच्छा नहीं लग रहा, इसलिए सिंगविन सो जाती है। फिर वो नींद में खाने का नाम लेने लगती है और सियाके उसके पास जाकर वो सुनता है और वही सब खाना ले आता है। फिर सिंगविन खाने की खुशबू से उठ जाती है और बोलती है ये सब तो मेरा फेवरेट खाना है, आप इतना सारा खाना ज़रूर अकेले नहीं खाएंगे। और सियाके बोलता है तुमने नहीं देखा मैंने दो बोल राइस रखा है। फिर सिंगविन खाते हुए बोलती है आप मुझसे इतनी अच्छे से बिहेव क्यों कर रहे हैं, क्या आपको पता है कि कल मेरे साथ क्या हुआ था? सियाके पूछता है क्या हुआ था? सिंगविन बोलती है मेरी ब्रेकअप होने की वजह से मेरी कज़न मुझे क्लब ले गई थी और मैं गलती से वहाँ सो गई और मेरी कज़न मुझे वहाँ छोड़कर चली गई। फिर वह एक ह्यूमन ट्रैफिकर मुझे फिर से ले जाने की कोशिश कर रहा था और सियाके बोलता है जल्दी से खा लो, फिर तुम्हें मेरे साथ क्लाइंट से मिलने जाना पड़ेगा। फिर सियाके उसे हॉस्पिटल में ह्यू के पास ले जाता है और बोलता है ये प्रोजेक्ट मैनेजर है, तुम इससे पहले भी मिली हो। फिर सिंगविन को याद आता है और वो उसे सॉरी बोलती है। ह्यू बोलता है मैंने तुम्हें सिर्फ गाना गाने के लिए पूछा था, लेकिन तुमने मेरे सर पर मारा, तुमने क्या सोचा था मैं कौन हूँ? सिंगविन बोलते हैं ह्यूमन ट्रैफिकर। ह्यू बोलता है मैं ह्यूमन ट्रैफिकर की तरह दिखता हूँ। सिंगविन बोलती है नहीं मैं आपको नहीं देख पाई, मैं आपका हॉस्पिटल का बिल दे दूंगी। और ह्यू झूठ बोलता है ये पैसे की बात नहीं है, ये लाइफ की बात है, मारने की वजह से मेरे सर पर खून जमा हो गया है और नेक्स्ट मंथ मेरी शादी है, क्या वो अब मुझसे शादी करेगी? सिंगविन बोलती है अगर आपको कुछ भी हुआ तो मैं उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी लूंगी, चाहे उसके लिए जितना भी पैसा लगे। ह्यू बोलता है क्या तुम मुझसे शादी करोगी? और सियाके बोलता है बस करो, उसके सर पर बस थोड़ा सा लगा है और उसकी बहुत सारी गर्लफ्रेंड है। और सिंगविन सोचती है इससे पता चलता है कि वो बॉस के क्लासमेट हैं, वो दोनों एकदम एक जैसे हैं। और सिंगविन बोलती है कि अच्छा हुआ कि आपको कुछ नहीं हुआ।
फिर सिया के ह्यू को फ़ोन वापस देने के लिए बोलता है। ह्यू फ़ोन वापस देता है और बोलता है, तुम्हारा फ़ोन बार बार बज रहा था और मुझे उसका रिंगटोन पसंद नहीं आया, इसलिए मैंने स्विच ऑफ़ कर दिया। फिर वो देखती है कि उसके मॉम ने बहुत बार कॉल किया, इसलिए वो बाहर जाकर अपने मॉम को कॉल करती है और बोलती है, मेरा फ़ोन मेरे पास नहीं था, मैंने अभी इसे वापस पाया, मैं जल्दी घर आ रही हूँ। और वो फ़ोन रख देती है। तभी सिया के आकर बोलता है, क्या कुछ हुआ है? सिंगविन बोलती है, नहीं, मेरा फ़ोन पूरा दिन स्विच ऑफ़ था, इसलिए वो लोग चिंता कर रहे थे। सियाके बोलता है, ह्यू तुमसे बिना मिले फ़ोन वापस नहीं दे रहा था। सिंगविन बोलती है, मैंने उन्हें मारा, वो ज़रूर गुस्सा है। और सियाके बोलता है, तुम घर चले जाओ, मैं उसे संभाल लूँगा। फिर वो वापस आती है और देखती है उसकी मॉम रो रही है और उसकी कज़न बोलती है, अगर तुम कुछ देर में वापस नहीं आती तो हम पुलिस को कॉल करते हैं। सिंगविन बोलती है, तुम मुझे वहाँ छोड़कर चली क्यों गई? वो बोलती है, मैं ड्रंक होकर घर चली गई थी, इसलिए मुझे कुछ पता नहीं चला। और उसके डैड बोलते हैं, तुम कल वापस क्यों नहीं आई? क्या तुमने मेरे और तुम्हारे मॉम के बारे में एक बार भी नहीं सोचा? क्या तुम एक लड़के के लिए घर छोड़ दोगी? सिंगविन बोलती है, आप लोगों को पता चल गया कि मैंने ब्रेकअप कर लिया। और उसकी कज़न बोलती है, तुम फ़ोन नहीं उठा रही थी और लोग प्यार के लिए सुसाइड करते हैं, इसलिए मैंने उनको बता दिया। सिंगविन बोलती है, मैंने उससे शांति से ब्रेकअप किया है। उसकी मॉम बोलती है तो तुमने हमें ये क्यों नहीं बताया? सिंगविन बोलती है, मैं नहीं चाहती थी कि आपको बुरा लगे, क्योंकि आप चाहती थी मैं जल्दी शादी कर लूँ। उसकी मॉम बोलती है, मैं सिर्फ़ चाहती थी तुम लोगों के साथ मिलो, मैं कभी भी नहीं चाहती थी कि तुम जल्दी शादी कर लो। सिंगविन बोलते हैं, इससे एक बात अच्छी हुई कि मैं फिर कभी गलत आदमी से प्यार नहीं करूँगी। और तभी उसकी कज़न बोलती है, तुम्हारे डैड चिंता कर रहे थे, इसलिए उन्होंने सुनान को कॉल कर कर यहाँ आने के लिए बोला है। इसलिए सिंगविन उसे फ़ोन कर कर बोलती है, मैं घर वापस आ गई हूँ। और सुनान बोलता है, मैं तुम्हारे घर के नीचे हूँ। फिर सभी का डांट सुनने के बाद सुनान जाने लगता है और सिंगविन उसे छोड़ने जाती है और बोलती है, सॉरी मेरी वजह से मेरी डैड ने तुम्हें डांटा। सुनान बोलता है, कोई बात नहीं, मैं वैसे भी उन्हें सॉरी बोलने आने वाला था। सिंगविन पूछती है, क्या तुम्हारे और सेनकिन के बीच में सब ठीक हो गया है? और सुनान बोलता है, चाहे कुछ भी हो, मैं उसके लिए इंतज़ार करूँगा। सिंगविन बोलती है, मैंने अभी मेरे मॉम डैड को बताया कि प्यार के बिना कपल कैसे होते हैं, लेकिन अभी तुम्हें देखकर मुझे समझ में आया कि प्यार में लोग क्या कर सकते हैं। सुनान बोलता है, तुम अभी नहीं समझोगी, जब तुम्हें तुम्हारा प्यार मिलेगा तुम तब समझोगी। तभी सिया के फ़ोन कर कर पूछता है, क्या तुम्हारे घर पर सब ठीक है? सिंगविन बोलती है, सब ठीक है, क्या आप मेरे लिए चिंता कर रहे थे? सिया के बोलता है, मैं सिर्फ़ चिंता कर रहा था कि तुम छुट्टी लोगी। और वो फ़ोन रख देता है। फिर सुनान बोलता है, तुम बहुत अच्छी हो, तुम्हें एक बहुत अच्छा बॉयफ्रेंड मिलेगा। दूसरे दिन सेनकिन की शॉप में उसके स्टाफ बोलते हैं, एक आदमी ने स्वीट जिंजर ब्रेड ऑर्डर किया है जो बहुत अजीब है। और सेनकिन जल्दी से उसी एड्रेस पर जाने लगती है और सोचती है ये वो अपने हस्बैंड के लिए बनाती थी जिसका कार एक्सीडेंट हो गया था। फिर सियाके ने आकर बोला था कि वो भाग गया है। उसकी दादी भी उसकी बच्चे को ऑर्फनेज भेज देना चाहती थी, लेकिन सेनकेन ये नहीं चाहती थी, इसलिए उसने घर छोड़ दिया। फिर वो वहाँ जाकर देखती है वो उसका हस्बैंड ही है और वो बोलता है, सॉरी, मुझे पता है तुम मुझे ढूंढ रही थी, मैं तुम्हें छोड़कर चला गया क्योंकि।
तभी सेनकेन बोलती है, सब भूल जाओ, मैं यह जानने आई थी कि क्या मैं अब भी तुम्हारे लिए कुछ फील करती हूँ, लेकिन तुम्हारे सामने आने के बाद मुझे कुछ फील नहीं हुआ। शायद टाइम के साथ सब बदल गया है और मैं तुम्हारा ऑर्डर नहीं दे पाऊंगी क्योंकि मैं वो बनाना भूल गई हूँ। और वो जाने लगती है और वो बोलता है, क्या मैं मेरे लड़के से मिल सकता हूँ? दूसरी तरफ हॉस्पिटल में ह्यू प्रोजेक्ट मैनेजर के साथ बात नहीं कर रहा था, इसलिए सियाके जाकर पूछता है, तुम उसके साथ काम क्यों नहीं कर रहे हो? ह्यू बोलता है, उसका नाम बहुत बोरिंग है, तुम दूसरे लोगों को भेजने की बजाय सीधा प्रोजेक्ट इंचार्ज को मेरे साथ काम करने बोलो, उससे काम जल्दी होगा। सियाके बोलता है, तुम्हारा मतलब सिंगविन को? और ह्यू बोलता है, उसके साथ काम करने में मजा आएगा। दूसरी तरफ ऑफिस में एक आदमी सिंगविन से मिलने आता है और वो लोग कॉफी शॉप जाकर बिल्लियों के बारे में बात करने लगते हैं। तभी वह सियाके भी आता है और उनकी बातें सुनने लगता है। वो आदमी सिंगविन से उसके बारे में पूछता है और बोलता है, तुम बहुत अच्छी हो, अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो तुम मेरा घर देखने आ सकती हो। और ये सुनकर सियाके सोचता है वो लोग डेट पर आए हैं, इसलिए वो वहाँ जाकर बोलता है उसके पास टाइम नहीं है। और सिंगविन को बोलता है, क्या तुम्हें कोई और नहीं मिला? ये तुम्हारे डैड की उम्र के हैं। सिंगविन बोलती है, आप गलत समझ रहे हैं। और वो आदमी बोलता है, मैं सच में उसका डैड बनना चाहता हूँ, मैं अपने लड़के के लिए लड़की देखने आया हूँ। सिंगविन बोलती है, आप कैट हाउस के इंचार्ज नहीं है? वो आदमी बोलता है, तुम क्या कह रही हो मुझे नहीं पता। और सियाके बोलता है, आपको उसके बारे में पता कैसे चला? फिर वो देखती है उसके कज़न ने रास्ते पर उसके लिए पोस्टर लगवाई है। सिंगविन बोलती है, वो बोली थी कि वो मेरे लिए एक बॉयफ्रेंड ढूंढ कर देगी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा है। फिर सिया के पोस्टर उतर कर जाने लगता है और कुछ लोग उसे घेर कर अपने बेटे के लिए उसका नंबर मांगते हैं और सियाके को वो पसंद नहीं आता। फिर वो लोग ऑफिस आते हैं और सिंगविन उसे सॉरी बोलती है। सियाके बोलता है, मैं नेक्स्ट वीक शंघाई जा रहा हूँ, तुम मेरे लिए सब अरेंजमेंट कर दो और तुम्हें ह्यू के साथ काम करना पड़ेगा। सिंगविन बोलते हैं, लेकिन मैंने उन्हें मारा था। सियाके बोलते हैं, तो सब ठीक कर लो, या तुम्हें किसी के साथ डेट पर जाना है, इसलिए तुम्हारे पास टाइम नहीं है। और सिंगविन मैं सब तैयार कर देती हूँ बोलकर चली जाती है। फिर सियाके ह्यू को फोन कर कर बोलता है, तुम जो चाहते थे मैंने वो कर दिया। दूसरी तरफ सेनकिन उसे साउसी के पास ले जाती है और वो साउसी को बोलता है, मैं तुम्हारा डैड हूँ। फिर वो उसे खाना खिलाने ले जाता है और बहुत सारा खाना ऑर्डर करने लगता है। सेनकिन बोलती है, वो ज़्यादा नहीं खा पाएगा, इसलिए और कुछ ऑर्डर मत करो। वो बोलता है, तुम मुझे नहीं समझ पाओगी, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं डैड बन सकता हूँ। मैं एक अनाथ हूँ, मेरे पास कोई फैमिली नहीं है, लेकिन अब मेरे पास साउसी है। सेनकिन बोलती है, तुम कहना क्या चाहते हो? वो बोलता है, मैं बहुत खुश हूँ। फिर घर आके साउसी चुपके से सुनन को फोन करता है और बोलता है, जल्दी से मेरे घर आओ, नहीं तो मॉम किसी और को पसंद करने लगेगी। सुनन बोलता है, ज्यादा मत सोचो, तुम्हारी मॉम दोस्त बना सकती है। और साउसी बोलता है, मेरे डैड वापस आ गए हैं। फिर दूसरे दिन सिया के सिंगविन को काम समझा कर ट्रिप के लिए चला जाता है, इसलिए सिंगविन खुश होकर अपने दोस्तों को खाना खिलाने ले जाती है। और एमी बोलती है, क्या इस बार भी बॉस ने तुम्हें सब कुछ अरेंज करने के लिए बोला है? और सिंगविन बोलती है, मैं पूरी रात वही कर रही थी। एमी बोलती है, आमतौर पर यह सब काम मुझे करना चाहिए, लेकिन बॉस हमेशा तुमसे कराते हैं। जुई पूछती है, तुम सब कुछ कैसे अरेंज करती हो?
सिंगविन बोलती है, उन्हें हमेशा विंडो सीट चाहिए, जिससे कि कोई उन्हें परेशान नहीं कर सके। और उनके रूम में लेमन होना चाहिए जिससे वो अच्छे से सो पाए। और होटल के पास दौड़ने के लिए कोई जगह होना चाहिए और वह आसपास कोई शॉप होना चाहिए जहाँ उनका पसंद का ड्रिंक मिलता हो। वो लोग बोलते हैं, ये काम ज़रूर बहुत मुश्किल होगा। सिंगविन बोलती है, जो भी हो, अब मैं अपना काम शांति से कर पाऊंगी। सुई बोलती है, मिस्टर ह्यू कुछ दिनों बाद ऑफिस आ रहे हैं, वो कैसे आदमी है? सिंगविन उन्हें उसके बारे में कुछ नहीं बोलती। फिर सुबह ऑफिस में ह्यू आता है और सिंगविन उसे फाइल देती है और बोलती है, अगर आपको कुछ भी ज़रूरत हुआ तो आप मुझे बता सकते हैं, बॉस ने मुझे आपके लिए सब कुछ अरेंज करने के लिए बोला है। और ह्यू बोलता है, तुम मेरे लिए कुछ खाने के लिए ले आओ, लेकिन मुझे अनियन, स्पाइसी फूड और कैलोरी फूड पसंद नहीं है। सिंगविन बोलती है, लेकिन अभी तो सिर्फ साढ़े दस बजे हैं, हमें थोड़ा काम कर लेना चाहिए। और ह्यू बोलता है, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया, तुम मेरे लिए हॉट कोको ले आओ। फिर सिंगविन उसके लिए हॉट कोको ले आती है और पूछती है, आप काम कब ख़त्म करेंगे? ह्यू बोलता है, मैं बारह बजे के बाद काम नहीं करूँगा, मुझे सोना है। सिंगविन बोलती है, तो आप बारह बजे तक सब काम खत्म कर लेंगे? ह्यू बोलता है, नहीं, मुझे ये ख़त्म करने में एक हफ्ता लगेगा। सिंगविन बोलती है, तो आप इतने दिनों से क्या कर रहे थे? ह्यू बोलता है, मैं ठीक हो रहा था, शायद मेरा चोट अब भी ठीक नहीं हुआ है, इसलिए जब भी मैं सोचता हूँ मेरा सर दर्द करता है। और सिंगविन बोलती है, तो मैं जाती हूँ। और ह्यू बोलता है, मुझे स्टिकी नोट दो, मेरा यहाँ पहला दिन है, इसलिए मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है। इसलिए सिंगविन वो ड्रॉयर में ढूंढने लगती है और वहाँ रखा हुआ एक नकली सांप से डर जाती है जो ह्यू ने रखा था। फिर वो बोलती है, मैं अपने कपड़े से उस सांप को ढकती हूँ, आप जल्दी जाकर सिक्योरिटी गार्ड को बुलाइए। फिर वो उसके ऊपर कपड़ा फेंक कर भागने जाती है और ह्यू उसे रोककर बोलता है, ये नकली है। सिंगविन पूछती है, आपने ये वहाँ रखा था? ह्यू बोलता है, मैं मजाक कर रहा था। और सिंगविन वहाँ से गुस्सा होकर चली जाती है। फिर से आके उसे फोन कर कर पूछता है, क्या यहाँ कोई अच्छी घूमने की जगह है? तुम इतनी देर से क्यों रिएक्ट कर रही हो? और सिंगविन गुस्से में बोलती है, अगर आप चाहते हैं कि मैं जल्दी रिएक्ट करूँ तो मेरी सैलरी बढ़ा दीजिए। फिर ह्यू नोटिस देखता है कि बिल्डिंग में रात में नौ से बारह बजे तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगा। फिर वो सिंगविन के साथ मीटिंग करता है और तभी इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है। और सिंगविन बोलती है, आज नौ बजे इलेक्ट्रिसिटी जाने वाला था, आज के लिए यह काम खत्म करते हैं। और ह्यू बोलता है, मीटिंग करने से पहले मैं हॉरर मूवी देख रहा था और मैं उसे बंद करना भूल गया, क्या तुम उसे बंद कर सकती हो? क्योंकि मुझे डर लग रहा है। सिंगविन बोलती है, अगर आपको डर लगता है तो आप हॉरर मूवी क्यों देख रहे थे? ह्यू बोलता है, मैं लाइट में देख रहा था, लेकिन अभी अंधेरा है, इसलिए सिंगविन थोड़ी डर कर वो बंद कराती है। और ह्यू बोलता है, क्या तुम मेरी थोड़ी और मदद कर सकती हो? फिर दूसरे दिन सिंगविन अपने दोस्तों के साथ टॉय शॉप पे जाती है और एमी वहाँ पूछती है, कल लाइट जाने के बाद तुम्हारे और मिस्टर ह्यू के बीच में क्या हुआ था? सिंगविन बोलती है, वो बहुत डरते हैं, वो पार्किंग लॉट तक भी नहीं जा पा रहे थे, मुझे उन्हें छोड़ने जाना पड़ा। और एमी बोलती है, मुझे लगता है उन्होंने तुम्हें बेवकूफ़ बनाया, मैंने उनका अकाउंट चेक किया, वो एक बार हॉन्टेड हाउस गए थे, अगर उन्हें डर लगता तो वो यहाँ स्माइल नहीं करते। तभी जुई उसे बुलाती है और वही खिलौना दिखाती है जो वो लोग ढूंढ रहे थे। और सिंगविन उसका प्राइस पूछती है। दुकान वाली बोलती है, ये बेचने के लिए नहीं है। सिंगविन पूछती है, आपने ये कहाँ से खरीदा? और वो उसे एड्रेस बता देती है।
फिर सिंगविन घूमने जाने के लिए सियाके के लिए टैक्सी बुक कर देती है। फिर सियाके वहाँ जाता है और सिंगविन मैसेज करती है, आपको ये जगह ज़रूर पसंद आएगा, सॉरी मैंने आपको उस दिन ऐसा बोला। और सियाके उसे फ़ोन करके बोलता है, मुझे नहीं याद है कि मैंने तुम्हारी सैलरी बढ़ाया है। सिंगविन बोलती है, मुझे ज़्यादा सैलरी नहीं चाहिए, आप मेरे लिए बस एक टॉय ले आइए, मैंने आपको उसका फ़ोटो और एड्रेस भेज दिया है, मैं उसके लिए पैसे दे दूँगी। फिर सियाके वो एड्रेस देखता है और बोलता है, ये बहुत दूर है। सिंगविन बोलती है, वहाँ जाने में सिर्फ दो घंटे लगेगा और आप वहाँ घूमने भी जा सकते हैं। सियाके बोलता है, तुम अपना टॉय खुद खरीद लो, और वो फ़ोन रख देता है। सिंगविन बोलती है, मैं जानती थी वो नहीं मानेंगे। दूसरे दिन ऑफिस में सिंगविन ह्यू को बोलती है, हम एवरी मंथ कोई गेम खेलते हैं, जो उसमें जीतता है उसे दो हज़ार मिलता है। ह्यू पूछता है, तुम लोग कैसा गेम खेलते हो? एमी बोलती है, हम लोग बहुत सारे गेम खेलते हैं, जैसे पजल गेम में जुई अच्छा है, रेसिंग गेम में बॉस अच्छे हैं और शूटिंग गेम में प्रोग्रामिंग डिपार्टमेंट का ह्यू अच्छा है। ह्यू पूछता है, तुम लोग इस महीने क्या खेलोगे? एमी बोलती है, वी आर ज़ॉम्बी गेम, जो इस गेम में ज़्यादा देर रहेगा वो जीतेगा, क्या आप खेलना चाहेंगे? ह्यू सोचता है, अगर मैं खेलूंगा तो सिंगविन सब समझ जाएगी, इसलिए वो ना बोलता है, लेकिन सब लोग उसे खेलने के लिए बोलते हैं, इसलिए वो खेलने के लिए मान जाता है। फिर ऑफिस में ह्यू सिंगविन को बोलता है, तुम्हें पता है मैं डरता हूँ, तो तुमने ऐसा क्यों किया? सिंगविन बोलती है, वह सब लोग थे, अगर आप ना बोलते तो आप एम्बेरस होते। खेलने के समय आप बोल देना कि आपका काम खत्म नहीं हुआ, इसलिए आप नहीं खेल सकते। और सिंगविन ये सब करती है क्योंकि वो बदला लेना चाहती थी। If you like this video, please like and subscribe.